नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, EPS 95 पेंशन धारकों की मांगों को मंजूर करने के लिए nac राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से माननीय श्री भर्तृहरि महताब जी, जो कि संसद सदस्य और अध्यक्ष है श्रम एवं संसदीय समिति के, उनको यहाँ पर एक मेल किया गया है और सभी डॉक्यूमेंट, सभी दस्तावेज उनको यहाँ पर भेजे गए हैं। और इस मेल पर ध्यान देने के लिए और EPS 95 पेंशन धारकों की समस्या को श्रम पर संसदीय समिति के बीच में रखने का उनसे यहाँ पर अनुरोध किया गया है। जैसा कि एक प्रपत्र की कॉपी आप यहाँ स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जो कि 10/3/2021 को यहाँ पर nac राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से जारी किया गया है और यहाँ पर माननीय श्री भर्तृहरि महताब जी को यह प्रपत्र लिखा गया है, जिसमें कि कृपया संगठन द्वारा आपको भेजे गए मेल व माननीय महोदय द्वारा सौंपे गए दस्तावेज को देखने का अनुरोध किया है। प्रपत्र में आगे लिखा है कि यह अनुरोध किया जाता है कि हमारे द्वारा भेजे गए प्रस्तावों के अनुसार मिनिमम पेंशन 7,500 महंगाई भत्ता व ईपीएफ़ओ के पत्र दिनांक 23/3/2017 के उच्चतर पेंशन बढ़ाने के आवश्यक कार्रवाई की जा सकती है। EPS 95 पेंशन धारकों की दयनीय स्थिति, पेंशन फंड की उपलब्धता लगभग जो कि 5.5 लाख करोड़ रुपए और EPS 95 पेंशन धारकों की बुढ़ापे की मृत्यु दर को ध्यान में रखते हुए जल्द ही इस पर निर्णय लिया जाना चाहिए। यहाँ यह उल्लेख करना उचित है कि हमने पिछले 4 वर्षों में देश भर में हजारों आंदोलन किए हैं। हमने माननीय श्रम मंत्री की सलाह पर सभी आंदोलन वापस ले लिए हैं और केवल बुल्ढाना महाराष्ट्र में nac मुख्यालय के हमारा एक प्रतीकात्मक श्रृंखला भूख हड़ताल आंदोलन यहाँ पर 24/12/2018 से चल रहा है। आज उसी का यहाँ पर 808वां दिन है। माननीय महोदय, कृपया इस विषय पर कोई भी निर्णय लेने से पहले उपरोक्त सभी तथ्यों पर अच्छे से विचार करें और EPS 95 पेंशन धारकों की मांगों को जल्दी से जल्दी मंजूर करने की कृपा करें। तो दोस्तों, जैसे कि यहाँ प्रपत्र आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये प्रपत्र nac राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से माननीय श्री भर्तृहरि महताब जी को लिखा गया है, जो कि संसद सदस्य और अध्यक्ष है श्रम पर संसदीय समिति की, जो कि यहाँ पर श्रम मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करती है और जो श्रम मंत्रालय के जो भी बड़े निर्णय होते हैं उनको निर्णय लेने में यहाँ पर जो है उनको हेल्प करती है। जैसा कि आपको पता ही होगा कि पिछले महीने nac राष्ट्रीय संघर्ष समिति के नेता माननीय कमांडर अशोक राउत जी ने स्वयं श्री भर्तृहरि महताब जी से मिलकर उनको यहाँ पर ज्ञापन प्रपत्र और वो पूरा डॉक्यूमेंट दस्तावेज यहाँ पर सौंपे थे, जिसमें कि उन्होंने nac राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने खुद यहाँ पर कैलकुलेशन करके ये सारी जानकारी दी है कि किस तरह से वर्तमान स्थितियों में भी EPS 95 पेंशन धारकों की जो 4 सूत्री मांगे हैं उन्हें मंजूर की जा सकती है। उसी प्रपत्र के संबंध में यहाँ पर जो है दोबारा ईमेल के थ्रू यह प्रपत्र उनको भेजा गया है। तो I hope ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह से कर्मचारी, PF, पेंशन और सभी सरकारी योजनाओं से जुड़े जो भी नए लेटेस्ट अपडेट आते हैं उन्हें जानने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा employee khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।